नमस्ते दोस्तों, हिंदी साहित्य के प्रतिष्ठित लेखक लेखिकाओं की खूबसूरत कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए मैत्रेयी पुष्पा जी की कहानी कृतज्ञ। तो शुरू करते हैं कहानी। सारी रात अनुपम सो नहीं सके। हालांकि सोते समय उन्होंने लारपोज की गोली ली थी। वे जानते थे कि नींद आना संभव नहीं। चिंताओं के बवंडर मस्तिष्क को मथने पर निरंतर आमादा हैं। दवा ने प्रभाव नहीं दिखाया। वे पलक झपकाने को तरस गए। यदि कल रुपया नहीं मिल पाया तो? पूरा भुगतान जमीन के मालिक को नहीं कर पाए तब? पूरा पच्चीस हजार अग्रिम राशि का मारा जाएगा। जीवन भर की कमाई से ले देकर ये ज़मीन खरीदने की सोची थी, वो भी हाथ से जाती रहेगी। लगभग रात के तीन बजे नींद की एक गोली पानी के साथ और निगल ली। तुम सोते क्यों नहीं? सवेरे फिर जल्दी उठकर चलना है, कार ड्राइव करनी है तुम्हें। वसुधा औंघियाए स्वर में बोलकर फिर गहरी नींद सो गई। वे मुंह अंधियारे ही चल दिए थे, साथ में वसुधा थी। बैंक खुलने के समय से पहले ही पहुंचने की हड़बड़ी में उन्होंने कई बार कार हाई स्पीड पर चलाई और मथुरा यथा समय पहुंचने में सफल हो गए। शनिवार का दिन, बैंक में केवल बारह बजे तक पैसे का लेन देन। दिल्ली में ही प्रबंध हो गया होता तो ये मारामारी न मचती। वे झुंझला उठे। अपने मित्रों पर भारी क्षोभ था, जो कहकर भी मुकर गए। असमर्थता में दांत निपोर उठे, वो भी ऐन वक्त पर। मथुरा बहुत दिन बाद आए थे। रिक्शे, साइकिल और रेहड़ियों के उफनते सैलाब में चलने की आदत छूट चुकी थी अनुपम को। आपस में भिड़कर कार निकालना बहुत दुष्कर था और बेहद खतरनाक भी। लोगों की छोटी छोटी लापरवाही पर वे अनायास ही उबल पड़ते। साले देख कर नहीं चलते, ट्रैफिक डिसिप्लिन है ही नहीं यहाँ। वसुधा ने कुछ कहना नहीं चाहा, व्यर्थ में ही तन्मयता में व्यवधान पड़ता। इस मटमैले पुराने उजड़े खंडहर से शहर में वे कैसे रहा करते थे, सोच नहीं पा रहे थे। खैर, एक कोने में कीचड़ के ढेर को बचाकर नरम मुलायम सफ़ेद खरगोश सी मारुति संभाल कर खड़ी कर दी। दो बार पीछे को लौट लौट कर स्थान का मुआयना किया, फिर आश्वस्त होकर आगे बढ़े। पुराने गोलाकार किलेनुमा द्वार से बैंक के भीतर प्रवेश किया था। वसुधा को एक स्थान पर खड़ी रहने का आदेश दे गए और स्वयं एक सीट से दूसरी सीट पर झपटते से फिर रहे थे। हर बाबू के पास जा जाकर अपनी व्यथा उगल रहे थे। आप तो बैंक की हालत देख रहे हैं साहब, इमारत बन रही है, रजिस्टर फाइलें सब उलट पुलट हो गई हैं। सीट पर बैठे सज्जन ने चल रहे काम की ओर इंगित किया। टूटी फूटी इमारत, कुछ एक कमरों में सिमटा बटुरा पूरे बैंक का असबाब, ईंटों तथा सीमेंट से पटा पड़ा धरातल, राज मजदूरों की कन्नी तसला बालू रेता के साथ एक होती भुड़भुड़ी देहें, ऊपर सीढ़ियों पर टंगी हुई, नीचे काम में तन्मय डोलती हुई। फर्श पर मिट्टी से बनी खेतों की सी छोटी छोटी क्यारियां, सभी में भरा हुआ पानी, ऊपर तक लबालब।
उसी गंगा में जूते भिगोते ही तो वे वसुधा के साथ अंदर पहुँचे थे। सब देख सुनकर उनका चेहरा उतर गया। क्लर्क तरस खाने लगा, ऐसा करो, उन साहब से मिल लो, शायद आपका काम आज ही हो जाए। वे लपक कर उस सीट पर पहुँचे। आप सोमवार को आ जाओ तो तसल्ली से आपका काम कर देंगे उसी दिन, वादा करते हैं। फिक्स पर ऋण की औपचारिकताएं भी तो कम नहीं होती, जमा करना हो तो पाँच मिनट नहीं लगते, कहकर वो लाचार हो उठा। मैनेजर कहाँ हैं? वो अफसरी लहजे पर उतर आए। अभी अभी गए हैं बाहर जरूरी काम से, सपाट सा उत्तर मिला। वे चुप बैठ गए, हताशा की परिधि में समाये, तनाव के नीचे दबे हुए, कुछ थरथराए से। और कोई युक्ति नहीं? उन्होंने बाबुओं को चारा डालकर ललचाने का यत्न किया। कैसी बातें करते हैं आप, यदि हो सकता होता तो हम आज ही ना कर देते आपका काम। अच्छा, आपके बैंक में कोई हरीश काम करता है, हरीश कुमार गुप्ता? हाँ हाँ, आप जानते हैं उन्हें? हरीश का नाम सुनते ही वसुधा के मुख पर प्रश्नवाचक चिन्ह उभर आए। कौन हरीश? अरे वही मुरली, अपने हरीशंकर चाचा का। किसी ने बताया था कि इसी बैंक में लग गया है। हरीश नाम है मुरली का, वसुधा मन में सोचती रही। सफ़ेद कमीज पैंट पहने कद्दावर छरहरा युवक सामने आकर खड़ा हो गया। ताजगी से भरा खिला हुआ चेहरा। भाभी, भाई साहब, हर्षित विस्मित स्वर। वसुधा को तुरंत पहचान गया वो। पांवों पर झुककर उसकी आंखें आनंद भाव से चमक उठी। गुप्ता जी, ये बेचारे बड़ी देर से आए बैठे हैं, ऋण लेना है आज ही, बैंक की ये हालत। हरीश का सहयोगी उसे पूरी स्थिति समझा रहा था। महज संयोग था कि मुरली उसी बैंक में मिल गया, देवदूत की तरह। निस्सीम मरुस्थल में स्वच्छ शीतल प्रपात सा। अनुपम को आरामदेह कुर्सी देकर आत्मीय वरिष्ठ स्वजन की तरह बैठा गया। भाभी के लिए स्वयं कुर्सी खोज कर डाल गया। चपरासी से बीच बीच में कोल्ड ड्रिंक्स, चाय, कुछ खाने को लाने के लिए कह गया। स्वयं उस सीमित पलक झपकते समय में रजिस्टरों की खोज करता पसीने में नहाता रहा। फॉर्म्स भरकर संबंधित लोगों के हस्ताक्षर कराने को मिन्नत करता, रिरियाता एक से दूसरे पर भागता रहा। कमीज भीग कर पूरी पीठ पर चिपक गई थी। हुमस भरी दमघोंटू गर्मी में माथे पर पसीने की धार अबाध गति से बहती रही, कभी यहाँ कभी वहाँ। वसुधा उसे मुंह सुखाए दौड़ते भागते देखती रही। किस लिए ऐसी जी तोड़ मेहनत और किस लिए अपने बूते से बाहर की पुरजोर कोशिश? किस बात का प्रतिदान कर रहा है ये? बरसों पहले जब ये हमारे यहाँ आया था, भयंकर शीत लहर थी। ओले गिरने के बाद की सनसनाती तेज हवा, कपड़ों के मोटे लबादों के बीच से शरीर छेदती हुई। नौ दस बजे तक सूरज नहीं दिखाई देता था। घड़ी दो घड़ी को उदय भी होता तो ठंडा पीला कमजोर सा, अस्तित्वविहीन। चारों ओर धुंध की चादर से ढका निस्सीम संसार।
कोई पाखी पखेरु न दिखता था। आदमी सड़क पर चलते बौने से हो उठते, ठंड से सिकुड़े हुए। अखबार में छपा था, पिछले पचास वर्षों में ऐसा शीत नहीं पड़ा। ऐसी ठिठुरती सुबह के धुंधलके में द्वार पर दस्तक हुई, बहुत हल्की, शालीन। उसके ठीक पश्चात घंटी का अनायास नन्हा सा स्वर, जैसे किसी का हाथ अनजाने ही स्विच बटन पर धर गया हो। भ्रम हुआ कि सचमुच द्वार पर कोई है या यूँ ही। वसुधा ने शॉल चारों ओर से कसकर लपेट ली, फिर भी सीधी खड़ी होने में देह साथ नहीं दे रही थी। सिकुड़ी सिमटी दरवाज़ा खोलने चल दी। किवाड़ों के दोनों पल्लों के बीच खड़ी वो आगंतुक को कुछ पल देखती रही। निर्निमेष, अपलक, चीनने का भरसक प्रयत्न। पहचान मजबूत थी। मुरली हो ना? उसने सिर हिलाकर स्वीकृति दी। मैंने तुम्हें बच्चा देखा है, छोटा सा, तुम्हारे बचपन में। भाभी, कहता हुआ वो वसुधा के पांवों पर झुकाया। उसके होठों का रंग ठंड के कारण गहरा जामुनी हो गया था। बोलते समय दांत स्पष्ट किटकिटाहट से बजने लगे। बेनाप लंबा सा रेतीले रंग का जीर्ण स्वेटर जगह जगह से छेददार, बालों में भोर के गीले कुहासे की धुंधुआई सफ़ेदी, महीन बर्फ की दानेदार परत सी। रह रहकर प्रकंपन की ठंडी फुरहरी उठ रही थी उसके शरीर में। चौदह पंद्रह वर्ष का वो किशोर बालक बड़ों के से गांधीर्य में सिमटा प्रौढ़त्व के भार से दबा हुआ। अंदर आ जाओ। वसुधा के मन की ममता छलक पड़ी। वो ठिठका ही रहा, सहमे शश शावक सा। आ जाओ ना। दृढ़ आग्रह पर वो सुगबुगा उठा। गीले रेत मिट्टी से सने लिसड़े हुए सैंडल संकोचमयी स्थिति में डूबा बाहर ही खोलने लगा। झिझके हुए नत नेत्रों से फर्श को टटोलता वो अंदर कमरे में सरक आया। वसुधा ने हाथ से बैठने का संकेत किया। वो पल भर सोफे के पास पड़ी कुर्सी को घूरता रहा। दूसरी बार हुक्म पाकर सिकुड़ कर बैठ गया। कैसे आए मुरली? साधारण सा प्रश्न था, मगर आत्मीयता भरी अनुगूंज से सराबोर हुआ। वो मुख पर घिर आए संकोची भावों से पल भर को मुक्त हुआ। सहज भाव से कुर्सी के हत्थे पर अपनी ठिठरी हथेलियां फेरता रहा। शायद कहने के लिए शब्द संयोजन कर रहा था। अच्छा, मैं तुम्हारे लिए चाय लेकर आती हूँ, फिर बातें होंगी। वसुधा मथुरा से छूटे अतीत से जुड़ने की हिलोरमयी उत्फुल्लता में जल्दी जल्दी पांव बढ़ाने लगी। वो रसोई घर की ओर मुड़ी ही थी कि भाभी, सहसा मुरली का भर्राया स्वर गूंजा। वो पलट पड़ी। भाभी, बाबूजी। आवाज़ अधिक भारी हो उठी, अवरुद्ध कंठ में भिची हुई सी। क्या हुआ बाबूजी को? वसुधा का चिंताग्रस्त विस्मित प्रश्न। बच पाएंगे कि नहीं, उन्हीं को लेकर तो। कहते कहते उसकी आंखें तरल हो आईं। घनी पलकों के बीच से मोती सी सफ़ेद बूंदें पानीदार राह बनाती हुई कपोलों पर ढुलकने लगीं।
मुरली, सांत्वना भरी हथेली का ऊष्म आत्मीय स्पर्श पीठ पर महसूसते ही उसके भीतर के धीरज की दीवार यकायक ढह गई। वो जार जार रो उठा। बरसों का अंतराल पल भर में पिघलकर वसुधा को बच्चे से जोड़ उठा। कहाँ है बाबूजी? यहीं मेडिकल इंस्टीट्यूट के बाहर। गहरी हिचकी के बावजूद वो वाक्य के टूटते खंडों को जोड़ने का प्रयास कर रहा था। अकेले? नहीं, साथ में माँ हैं। उसने हथेलियों से आंसू पोंछ लिए। नाक लाल थी, जुकाम जैसा हो आया। करुणा में समाई वसुधा चाय का प्याला उसके हाथ में थमाकर अपने बेडरूम की ओर दौड़ सी गई, जहां अनुपम रजाई में दुबके अखबार देख रहे थे। ब्लोअर गर्म हवा फेंक रहा था निरंतर। कमरे का तापमान बाहर की अपेक्षा आरामदेह था। सुन्न हाथ पांवों में चेतना का आभास कराने में सक्षम। कौन था? अनुपम के चेहरे पर जिज्ञासा फैल गई। मुरली है अनुपम, कहते कहते वसुधा का मन भर आया। करुणा उमड़ने लगी। कौन मुरली? प्रश्नात्मक स्थिति में उलझे अनुपम की भवों के बीच की जगह सिकुड़कर छोटी हो गई। वे ही मुरली, अरे वे जो मथुरा में अपने पड़ोस में रहते थे, मीरा के छोटे भाई। इतने सवेरे? असमय किसी के घर का द्वार खटखटाने की धृष्टता पर अनुपम के मुख पर क्रोध मिश्रित अचरज की तीखी रेखा खिंच गई। वे फिर अखबार के भीतर सिमट गए, देश विदेश की खबरों को आत्मसात करते हुए। परेशान है बेचारे, उनके बाबूजी विकट बीमार हैं अनुपम, यहीं मेडिकल में बिठा आए हैं। अनुपम ने तनिक देर को अखबार से सिर निकाला और फिर यथावत समाचारों में तन्मय हो गए। साथ में चाची जी भी आई हैं। वो अनुपम द्वारा बिछाई गई उपेक्षा को फलांग कर अपनी रौ में बही चली जा रही थी। अनुपम ने अखबार के पीछे से सहसा चेहरा उठाकर उसके आगे तान दिया। आंखों में गहरे सोच की झाइयाँ मंडराने लगीं। उन्हें उसी मुद्रा में छोड़कर वो उठाई, दुश्चिंता में डूबे उस बालक के पास। भाभी, भाई साहब तनिक मेरे साथ। अधूरा वाक्य छोड़ वो आशा एवं आतुरता से उसे निहारने लगा। बुझी आंखों में चमक आई। वसुधा फिर उल्टे पांव अनुपम के पास लौट गई। अनुपम, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ ना, अखबार फिर पढ़ लेना। मुरली के साथ जरा अस्पताल तक। तुम तो सब डॉक्टरों को जानते हो, थोड़ी सहूलियत। पति से अधिकार पूर्वक कहकर स्वयं रसोई में चली गई। बेचारे भूखे प्यासे, सर्दी में ठिठुरते, हाय राम, सोचकर मेहरी को बर्तनों से हटाकर हाथ धोकर आटा गूंथने का आदेश दे डाला और स्वयं सब्जी काटने में लग गई। ड्राइंग रूम में वसुधा की निगाह गई तो मुरली के पास सामने ही गाउन की जेबों में हाथ गरमाते अनुपम खड़े दिखाई दिए। वो तनिक आश्वस्त हुई। अनुपम कुशल मंगल आपत्ति विपत्ति की खबरें लेंगे तो आत्मविश्वास बंधेगा बालक को।
हम क्या कर सकते हैं भाई, करना तो डॉक्टर को ही है। अनुपम के सपाट बेलाग वाक्य सहानुभूति से अछूते, आलू की त्वचा छीलते वसुधा के हाथ सहसा थम गए। मैं चलता तेरे साथ, पर ज़रूरी काम है मुझे। तू ऐसा कर, कैजुअल्टी में दिखा ले। मरीज सीरियस होगा तो वह स्वयं भर्ती कर लेंगे। मैं डिपार्टमेंट से फ़ोन कर दूंगा। अपनी बात कहकर अनुपम कुर्सी पर बैठे कमरे में सजी एंटीक सीनरीज और शो पीसेज पर तैरती निश्चित दृष्टि का वृत्त बनाते विरक्त भाव से बैठे रहे। मुरली मूक बधिर सा, वो स्तब्ध अवसन्न, असंभावित नितांत रूखापन, अनुपम का इकहरे टूटते तार सा लटकता आश्वासन। कल्पना नहीं की थी ऐसी। पति के विरक्त भाव पर एक पल को विश्वास नहीं कर पाई वो। क्या कह रहे हो अनुपम? चाचा जी सिर्फ एक मरीज और कुछ नहीं। इस बच्चे को कौन पूछेगा इतने बड़े अस्पताल में? मरीजों की धक्कम धक्का, परिचारकों का जनसमुद्र। तुम चले जाते तो? एक ओर को ले जाकर उसने चिरौरी भरा मनुहार कर उनकी बाहें थाम ली, आत्मीयता से, अधिकार से। इसमें पूछने ना पूछने की कौन सी बात है? इतनी दूर से बाप को लेकर भी तो ये बालक ही आया है, इमरजेंसी में दिखा लेगा। उन्होंने साधारण तर्क की छुरी पर धरकर पत्नी के गहरे अपनत्व को उड़ा दिया। अनुपम, ये कोई सड़क चलते राहगीर नहीं, अपने घर से घर मिला था इनका, छज्जे से छज्जा, और फिर अपनी बिट्टू, अपनी बिट्टू इन्हीं के हाथों, याद है कुछ? शीत सरकती रात को दाई के लिए भागे फिरे थे चाचा जी। तुम भी कब कब की पुरानी बातें उखाड़ कर बैठ जाती हो, समझती क्यों नहीं? एक बार अपनी जिम्मेदारी पर मरीज भर्ती करा दो, फिर बस सुबह शाम हर समय वो तुम्हारा खाना पीना जीना हराम कर देगा। आज दवा नहीं, कल डॉक्टर से कह दो ध्यान से देखे, खाने का प्रबंध, रहने का इंतजाम, सौ झंझट। कौन करेगा ये सब? बेबात का बवाल, बेमतलब। मुझे और भी काम है अपने। अनुपम ने लंबा सा शुद्ध भाषण दे बलपूर्वक उसके हाथों से अपनी बाँह खींच ली। वो मूर्ख सी देखती रह गई अनुपम को। एक टक, इतना गूढ़ ज्ञान, सही समीकरण। दुखद आश्चर्य और विस्मय भरा खिसियायापन आत्मा को कांच की तीखी धार सा काटता चला गया। अब तक का पाला हुआ व्यामोह मुलम्मे के पत्थर सा लोहे की कठोर सलाख से उतरता चला जा रहा था। शेष क्या था? अकथनीय कचोट, आस्था को ध्वस्त करता अव्यक्त गणित ज्ञान। लखनऊ से अनुपम के मित्र के कोई दूर के रिश्ते के बीमार मामा आए थे, तब तो ऐसा नहीं हुआ था। पूरा असबाब उन्होंने हमारे घर में पटक दिया था। दर्प भरी उनकी पत्नी के नाज नखरे अलग, ड्राइवर, नौकर और चमचों की जमात। सुबह उठकर दसियों बार तो चाय बनती, फिकती, फिर बनती।
नाश्ते में बारह बज जाते, फिर अस्पताल खाना ले जाने उनका नौकर डेढ़ बजे ही सिर पर सवार हो जाता। अनुपम चकर घिन्नी की तरह कभी डिपार्टमेंट तो कभी घर घुमेर खाते रहते। पालतू पशु से उन्हीं के हुक्म पर उठते बैठते। एक बार भी माथे पर शिकन नहीं देखी, वो ही झुंझला उठती। क्या है, जैसा हम खाते हैं ये नहीं खा सकते? बच्चे छोटे हैं, क्या क्या करूं? अरे भाई भारी ओहदे पर हैं, मंत्रियों को भी नचा दें, ऐसी पोस्ट है इनकी। होटल का खाना कितने दिन कोई खा सकता है? इस समय संकट में है, हमारा कोई काम पड़ेगा तो आनन फानन में, अनुपम उसे समझाते। पर आज ड्राइंग रूम की ओर बढ़ नहीं पा रही थी। जहाँ खड़ी थी उसी सीमेंट के फर्श से चिपके पांव उठते न थे। कैसे जाती उस आगंतुक के समीप जो सहज विश्वास बांधे इस देहरी पर बैठा था। डॉक्टरों से अधिक आस्था वो अनुपम पर टिकाए बीमार ढहते पिता के साथ मथुरा से यहाँ तक आपत्तियां झेलता सहता विपदा का मारा आया था। अपनी ओर आती हुई पांवों की आहट पर कान लगाता हुआ आतुरता से अनुपम की प्रतीक्षा में उठने किसी अधर मुद्रा में कुर्सी पर टिका था। मुरली तुम चलो, कैजुअल्टी लिखा है ना जहाँ वहीं, दरबान से पूछ लेना डॉक्टर कहाँ है। वो कैसे उसे सतही बातें समझाने का प्रयत्न कर रही थी, जैसे किसी अनजान राहगीर को उसके गूढ़ गंतव्य की ओर उंगली दिखाकर तटस्थ भाव से अपने घर की ओर चल दी हो। भाई साहब कब आएंगे भाभी? जिस प्रश्न का उत्तर वसुधा के पास नहीं था उसे ही अधीरता से वो उसके समक्ष पसार बैठा। भाई साहब को बड़ा ज़रूरी काम है मुरली, आवश्यक मीटिंग। वो किसी तरह उसके प्रश्न को फलांग गई। वो बेहद हताश हो उठा। सूनी सपाट आंखों में पनीली परत उतर आई। फिर नमस्ते भाई साहब, अंदर की ओर से चले आ रहे अनुपम की ओर हाथ जोड़ दिए। भाभी माँ मिलने को कह रही थी। सीढ़ियों पर उतरते उसे अचानक याद हो आया। वो इस घर से मिले परायेपन के कसैले स्वाद को गले में उतार कर भी आत्मीयता जोड़ने में लगा था। हाँ न ना कुछ भी नहीं कह पाई वो, केवल कातर भाव से उस निरीह भोले बालक को देखती रही जब तक वो सीढ़ियाँ उतरा, जब तक कि वो सड़क के ठंडे धुंधलके में खो नहीं गया। अनुपम के जाते ही कटोरदान में पराठे भरकर अस्पताल की ओर भागी थी वसुधा। तेज चाल और भीतर उठ रहे चक्रवात से हांफती हुई, सांस जुड़ती न थी। भरी ठंड में अंदर से गर्मी का भभूका सा उठने लगा। ज़्यादा दूरी नहीं थी, केवल एक सड़क को पार करना था, फिर भी सांसों की तेज धौंकनी। हांफते हुए कैजुअल्टी में घुस गई। डॉक्टर साहब, हरिशंकर नाम का कोई मरीज?
हरिशंकर गुप्ता कहाँ हैं? स्वर अंत में रिरिया उठा। डॉक्टर जब तक रजिस्टर में नाम खोजते तब तक केबिनों के पर्दों को उठा उठा कर देखने लगी। एक, दो, तीन नहीं, चौथे पर्दे के पास आंखें ठिठकी रह गईं। पत झिन्ना तार तार धोती में लिपटी बुढ़ियाती कमजोर काया उसे चाची जी की अनुकृति सी लगी थी। रोगी पर झुकी हुई वृद्धा उसके कान के पास मुंह ले जाकर पूछने का यत्न कर रही थी। वो पल दो पल अनचीने भ्रम में खड़ी रही। धीरज नहीं बन सका। पीछे से पीठ छूकर अपनी ओर उन्मुख करने का झिझकता सा प्रयास। सहसा बुढ़िया माँ पलटी। चाची जी अनायास ही मुख से निकल पड़ा। त्वचा में लिपटे अस्थि पंजर को निस्संदेह वो पहचान गई थी। पल भर ठहर कर पांवों पर झुक गई। वे अपलक पहचानने के प्रयत्न में खड़ी निस्संग दृष्टि से निहारती रहीं देर तक। फिर, बहू तू अकेली, अनुपम नाई आयो? इतने सारे प्रश्नों का सुदृढ़ उत्तर वसुधा के पास था ही कहाँ। बस इतना ही, हाँ चाची जी मैं। बहू तेरे चाचा जी। वे उनकी ओर इंगित करके कंपकपाते स्वर में रोने लगी, विकल्प वेदना से छटपटाती सी। क्या कहकर धीरज बंधाती वसुधा। सजल आंखों से कभी उन्हें देखती, कभी चाचा जी को। मोटी नसों के जाल में बंधे उनके हाथों को खड़ी खड़ी सहलाती रही। चाची जी ये कटोरदान आगे कर दिया। जामे का है बहू? उनकी मध्यम सी आवाज़। ऐसे ही कुछ थोड़ा सा। खानो है? खानो तो हम घर से बनाए लाए हैं बहू। तू काहे को दिक्कत में परी बेटा? आर्द्र भाव झुर्रियों के बीच फैल गया। सांझ को अनुपम के लौटने पर वसुधा ने उसके बिना पूछे ही सारी व्यथा कथा सुना दी। वे मूक श्रोता बने सुनते रहे ध्यानपूर्वक। कटोरदान में खाना ले जाने वाली बात के मुहाने पर यकायक अनुपम के चेहरे की नसें तन गईं। वे भभक उठे, नाक क्रोध में उठने गिरने लगी। ऐसा करो, तुम वहीं जाकर रहने लगो उन्हीं के साथ, यहाँ लौट कर ही क्यों आई? अपरिमित आक्रोश का उफनता ज्वार, अप्रत्याशित बेअर्थ रोष, वो दहल कर रह गई। अनुपम क्या कह रहे हो तुम? बस चार छः रोटी और क्या, बस इतना ही तो, और तो कुछ नहीं। चार छः रोटी की बात नहीं है, गलत लिफ्ट दे रही हो तुम, व्यर्थ में मुंह लगा रही हो। कौन है ये हमारे जो मुंह उठाए यहाँ चले आए हैं? कौन लगते हैं हम इनके, बोलो? ना उठने की तमीज़ ना बोलने का शऊर, कंजर साले। घर में बेनाप सन्नाटा पसर गया। हर कोना स्तब्ध, हर दीवार सहमी, कानों में सनसनी के बेरोक चक्रवात। बच्चे अनुपम की गुर्राहट भरी गर्जना सुनकर सिकुड़कर बिस्तर में दुबक गए। बिट्टू किताब निकालकर पढ़ने का नाटक करने लगी। मनु क्षोभ भरी आंखें पापर पर गाड़ कर पलक झपकाना भूल गया। हतप्रभ वसुधा वहीं जम सी गई बर्फ की तरह।
ना कहने को कुछ था, ना समझाने को। अनुपम ऐसी करुणाविहीन कठोर पाषाणी छाती के भीतर सांस लेते होंगे, उसने कभी सोचा न था। रात भर सम्मिलित बिस्तर पर पड़ी आंसुओं से तकिया भिगोती रही। इतना हक नहीं कि दो रोटी किसी को? गृह स्वामिनी का आहत स्वत्व कुचले नाक सा बार बार फुफकार भरता। लेकिन अगले दिन किसी काम में उसका मन नहीं लग सका। मुरली का बेबस उदास चेहरा, चाची जी की झुर्री भरी सूरत पर याचक सी दो आंखें और चाचा जी की रुग्ण कंकाल काया उसके मन पर तस्वीर सी छप गई। उनके पास अस्पताल में अधिक आना जाना ना हो सका। पांवों के आगे स्तर की सीमा रेखा खिंच गई। मन बार बार अग्नि रेखा लांग जाना चाहता था, लेकिन मुरली बार बार घर आने लगा तो चाची जी रोज सवेरे नहाने धोने को दरवाज़ा खटखटाने लगी तब इन विचारों के नुकीले अंकुश राह रोक लेते। अनुपम की चबा जाने वाली नज़रों को झेल पाना, अतिथि के अपमान की आशंका उसके पांवों को देहरी के पीछे धकेल देती। काम समाप्त करके स्वेटर की सलाइयाँ उतारने वो बालकनी में फैले धूप के नन्हे टुकड़े पर जा बैठी। तभी दरवाजे पर हल्की सी थपथपाहट हुई। वसुधा के कान चौकन्ने हुए। फिर वही दोहराओ, द्वार खोला। सामने एक सीढ़ी उतरकर चाची जी खड़ी थीं। नीचे से ऊपर की ओर देखती रहीं। उनके पाँव में रबड़ की पुरानी गठी चप्पल, मटमैली धोती पर सूती चादर लपेटे हुए झुकी हुई मुट्ठी भर कद में सिमट आई वृद्धा। आओ चाची जी। वसुधा होठों में बुदबुदा कर रह गई। ना गहक कर बुला सकी, ना हिलक कर मिल सकी। सहसा अपनत्व को रौंदता एक दुर्भेद्य प्राचीन उठ खड़ा हुआ, जिसमें कैद मोह माया से पनपते विद्रोह को पीती हुई। कहाँ मथुरा से चली थी तो सौ सौ बार कहकर आई थी, चाची जी दिल्ली आना, अपनी बहू के घर को अपने चरणों से पवित्र करना। माँ और सास तुम ही तो हो चाची, बस तुम। वे कुर्सी पर बैठने में अचकचा रही थीं। वसुधा ने कंधों से पकड़कर हठात बैठाने का प्रयत्न किया। कमरे में चारों ओर नज़र फेरती वे सिहा उठी। संतोषी भाव चेहरे पर उभर आए। कुछ मधुर बोल, बड़ो अच्छो है री बहू, हमारो अनुपम खूब फूले फले, हजारी उम्र करे भगवान, तू राजरानी बनी रह बेटी। आशीषों की बौछारों के बीच वे भूले बिसरे आह्लाद में आखंड डूब गईं। दुखी भावों से एक पल को पल्ला झटक बैठी। बिट्टू कहाँ है बहू? वे बचाओ और बड़े लाड़ से पूछ रही थीं। स्कूल गई है चाची। और मुन्ना? वे मनु के लिए पूछ रही थीं। चाची, अब चाचा जी की तबीयत कैसी है? वसुधा ने बीच में ही बात काट दी।
जई लिए ही आई हूँ बहू, तू कहाँ ढूंढेगी फिर? उन्होंने सलूका की जेब से एक पर्ची निकाल कर उसके समक्ष रख दी। लिखाई मुरली की होगी, ward D two, bed number छत्तीस, दूसरी मंजिल। चाय का गिलास थमा कर वह उनके पास ही बैठ गई। वे पति की बीमारी को लेकर दुखद बीच बीच में रोने लगती। मथुरा आगरे के सब अस्पताल छान मारे बहू, पर रोग की जड़ नाई पकड़ पायो कोई। जाने मिटी कौन सी बिस्बेल शरीर में फैल गई है। मुरली अकेलो कहा कहा करे, जे तो महीनन से काम पे नहीं गए। मीरा को घर छोड़ के आई हूँ, सिलाई किटाई करके एक बखत की रोटी। कहते कहते उनकी हिलकी बंध गई। अंदर तक टूट चुकी औरत को वसुधा तसल्ली देती रही, बेबात का धैर्य बधाती रही। अनुपम के लौटने का समय हो चला था। अदृश्य धुकधुकी, चिंताकुल संभावनाएं, वो चाची जी को विदा करने की हड़बड़ी में थी। बहू जाए तू धर ले, वहाँ अस्पताल में कहाँ कहूँ चोरी चकारी है जाए। उन्होंने पुरानी घिसी मैली सी जंजीर वसुधा के हाथ में धर दी। दवा दारू में कापतो कितना लगे। वे जंजीर की पूंजी पर आश्वस्त थीं। सीढ़ियाँ उतरते में उन्हें अनायास याद हुआ आया, बहू एक भगोना होएगो कोई कंडम सो पुरानो। वो दौड़कर रसोई से हैंडल वाला भगोना उठा लाई, जिसे देखकर वे तनिक सकुचा कर बोली, जे तो बहुत अच्छो है, खराब है जाएगो, कोई पुरानो जो तुम्हारे काम ना। आप ले तो जाओ। वसुधा बीच में ही बोल गई। वो उन्हें दूर तक छोड़ आई, सड़क पार तक। चाची जी कहा करती थी, मुरली की बहू तो न जाने कब आवेगी और कहा करेगी, वसुधा है मेरी बहू, मेरी बेटी। सोचते हुए वो लौटने लगी। बच्चे आ चुके थे। मम्मी पापा आप पर क्यों चिल्ला रहे थे? कौन थे वे जो सवेरे सवेरे आए थे? बिट्टू निरंतर पूछे जा रही थी। कोई उत्तर न देकर वो खाना गर्म करती रही। आप अस्पताल में उन्हें खाना देकर आई थी मम्मी? अच्छा किया, वे भूखे होंगे ना, उनका घर यहाँ नहीं है ना? वो बच्ची का मुख देखती रह गई। यह तू कह रही है मेरी बच्ची? वसुधा ने बिट्टू का चेहरा हाथों में भरकर चूम लिया। पर अभी तू छोटी है बिट्टू, निरी भोली, बड़ी होकर तू भी। उसके निश्वास बच्ची के गालों पर जलती उष्मा बिखेर गए। वसुधा का मन न माना था, पांव उसी ओर बढ़ गए। सड़क के किनारे खड़ी थी, आता जाता ट्रैफिक, उफ, कारों बसों की सीधी सांप सी कतार बेअंत। दाएं बाएं देखकर सड़क पार करती हुई वो अपनी रौ में चली जा रही थी कि अस्पताल के बाहर पटरी पर निगाह बरबस ठहर गई। तीन ईंटों के बने चूल्हे में इधर उधर से बीनी हुई पतली कांटेदार लकड़ियाँ, धुंधुआती आग की लपटें और ऊपर वही भगोना चढ़ा था जो चाची जी को दिया था। पीला पानी उफन कर किनारों को छू रहा था। पास ही बैठी एक ग्रामीण लड़की कौओं को उड़ाने में लगी थी। वसुधा खड़ी थी कि चाची जी आ पहुंची। बहू तू कहाँ कहाँ जा रही है बेटी?
उनके लिए दाल बनाई है बचिया, वे भगोने की ओर संकेत कर रही थी। अब जीवे की आस नाए बची बेटी, कह रहे हैं कि गंगा दई तू अपने हाथ से दाल बनाए के खवाए दे। चाची मैली धोती के छोर से आंखें पोंछ उठी। फूटे कांच ढुकी अलग दीवार। उसका घर इतना पास और चाची जी शीत सरकते कुहासे के बीच चौड़े में चूल्हा धरे। उदास उच्छ्वासों से घिरी वो घर लौट आई। अनुपम आ चुके थे। शीघ्रता से भागकर रसोई में गई वसुधा और दो प्याले चाय हाथ में लिए पति के पास आ बैठी। वहीं गई थी अस्पताल? अनुपम का प्रश्नात्मक स्वर स्वाभाविक सरल था। हाँ, सहज भाव से स्वीकार किया उसने। कैसे हैं अब? पता नहीं, मैं तो अस्पताल के बाहर से ही लौट आई। चाची जी वहीं मिल गई थी। अनुपम की नरमाई सहज प्रकृति देखकर वो सब कुछ बता देने का दुस्साहस कर बैठी। भगोना देने के संतोष से लेकर उबलते पीले दाल के पानी की दारुण गाथा तक सब सुना डाला। तुम भी देखाते अनुपम, नितांत भोले भाव से दिया मशवरा। ऐसा करो तुम उठाओ सामान, जाओ यहाँ से। I say get out, get out from here, this is my house, understand? Anupam का आकस्मिक स्वर प्रहार विस्फोट धमाके सा नीचे सड़क से जा टकराया। गली में चलते लोग ठिठकने लगे। उन्हीं चमारों में बैठो जाकर, पकड़ लाओ मथुरा से, आगरा से, तमाम कंगले आ जाएंगे, कोढ़ी दरिद्री, करवाओ सबका इलाज। उस गंदी गली में पैदा होकर क्या सारे मोहल्ले का ठेका लिया है मैंने? निरंतर फटते दहकते ज्वालामुखी के समक्ष अपराधिनी सी खड़ी भस्म हुई जा रही थी वो। आखिर क्या हो गया है तुम्हें अनुपम? ये लोग तो इतने तंग भी नहीं करते जितने वे लोग। इस दो टके के आदमी से उनका मुकाबला। समझती है वे कौन थे? बड़ी इंसानियत की पैरोकार बनी फिर रही है। घर में क्या हो रहा है, बच्चे क्या कर रहे हैं, कुछ पता नहीं। जा वहीं बैठ फुटपाथ पर उन्हीं के साथ, साले। उनका क्रोध निकृष्टतम रेखा लांघने लगा। अनुपम की अमानवीय चीख से बिट्टू जार जार रो उठी। मनु चीख कर माँ की टांगों से लिपट गया। क्रोध और अपमान के मिले जुले विष को घूंटती वो ड्राइंग रूम में भागी थी। मुरली खुले दरवाजे से ड्राइंग रूम में कब चला आया, वसुधा देखते ही चौंकी। वो अवाक पर कटे क्रौच सा, आशाविहीन दरिद्र, विपत्तियों के उत्पीड़न से आक्रांत। वो मिल नहीं पाई थी तो माँ ने पीछे ही दौड़ा दिया। मुरली भाभी आई, लौट के चली गई, तू ही मिला जाए के। बाबूजी को पूरा हालचाल बताया। डॉक्टर से अनुपम बात कर ले तो कछु समझे तो सही, हमारी तो समझ में ही नहीं आवत कछु। वो उल्टा लौट गया। पीछे रह गया उसका निःशब्द संभाषण, मौन दृष्टि से झरती पीड़ा। वसुधा कटती चली गई अनगिनत खंडों के बीच। ब्याह कर आई थी, एकाकी सूना घर, सास न ननद जिठानी न देवरानी, निर्जन मकान में निपट अकेली। दूसरे ही दिन से अम्मा ने भेजी हूँ, अम्मा कह रही थी भाभी अकेली होगी, जा वहीं बैठना, भाभी का मन लगा रहेगा। ग्यारह बारह साल की बच्ची फ्रॉक पहने पास बड़े बोरे पर बेधड़क आ बैठी।
कभी वसुधा की साड़ी छूकर देखती तो कभी पायल के घुंघरूओं को बजाने का असफल यत्न करती। वसुधा मुस्कुरा देती, जवाब में वो भी मोहक मुस्कान बिखेर देती। मैं आपके बर्तन धो दूं? अम्मा ने कहा था भाभी को काम नहीं करने देना, नई ब्याही है। वो पुरखिन बनी अम्मा के कथनानुसार रसोई में से जूठे बर्तन बटोर कर मांजने लगती। बहुत रोकने पर भी नहीं मानती। वो मीरा थी, मुरली की बड़ी बहन। रात को बातों के बीच अनुपम को मीरा की बात बताई तो कहने लगे, चलो ठीक है, तुम बोर तो नहीं हुई? भाभी आप खाना ना बनाना, अम्मा बना देंगी। और दोपहर को अनुपम के आते ही मीरा थाली परोसे तौलिया से ढके चली आ रही थी। भाभी महावर लगा लो, मैं नाइन को बुला लाऊं, मेहंदी लगा देगी। अम्मा कह रही थी आज करवा चौथ है, भाभी का व्रत है, भूखी होंगी, संग में काम करा लेना। उनकी आत्मीयता वसुधा को गहरे तक बांधती चली गई। अनुपम तो इस गली में जन्म से ही रहते थे, लेकिन वो मन से उपजे संबंध जड़ पकड़कर खड़े हो गए, पनपने लगे और धीरे धीरे सुदृढ़ता से खड़ा होता गया स्नेहिल शीतल छांव का एक वट वृक्ष। इसी आवाजाही के बीच बिट्टू का जन्म हुआ था। चाची ने पूरा ध्यान रखा था। कपिला गाय सी है गई है री बहू, बोल तेरो का खाइवे को मन है? वे पूछती और वसुधा तुरंत बोल उठती, अरबी का पानी वाला अचार। प्रसव वेदना में वे उसके साथी थीं, उसे पकड़े हुए। ए मेरे परमात्मा, विधवा महतारी की अकेली दिए है, निर्वार जल्दी मेरे परमेश्वर। चाची भगवान से पूरे बखत गुहार करती रहीं। फिर तो बिट्टू का नहाना धोआना, काजल टीका सब वे ही करती। मेरे हाथ से काजल लगाए के आंख बड़ी बड़ी है जाएंगी मीरा की तरह, वे कहती और वसुधा अनिवर्चनीय आनंद में समा जाती। बिट्टू की आंखें मीरा जैसी हिरनी की तरह बड़ी बड़ी नीलम जड़ी। शाम को चाचा जी प्रेम खींचते बिट्टू को सकरी महीन गली से निकालकर द्वारकाधीश के मंदिर तक घुमा लाते। बिट्टू गुड़िया की तरह प्रेम में बैठ जाती, वो उसे छज्जे पर खड़ी दूर तक निहारती सिहाती रहती। अनुपम आए दिन साक्षात्कार के चक्कर में बाहर रहते। चाची जी उनका चिंतातुर चेहरा देखकर तुरंत कह उठती, फिक्र मत करियो अनुपम, हम हैं यहाँ। बहू अकेली नाए रहेगी बेटा, मीरा सो जाएगी, मैं सो जाऊंगी, नहीं तो बहू यहाँ को ताला लगाए के हमारे पास सो जाएगी। अनुपम कभी मीरा के लिए सूट का कपड़ा ला देते, कभी चाची को इकलाई किनारी की धोती। मुरली तो जब करेगो तब, अनुपम की लाई धोती पहरी है मैंने। वे हौस उठती, फूल भरती नई धोती का पल्ला बार बार सिर पर सरकाती। जाड़े आते ही मीरा भाई साहब को सूटर बुन दे, बिट्टू के मोजा बुन, बेटी को आदेश करती। होली को गुजिया बनाकर धर जाती, त्योहार को मुंह अंधेरे ही कढ़ाई चढ़ाकर कचौड़ी सेक डालती। मीरा जा भाभी को दिया, बालक वारी है, काम धंधे में दोपहरी है जाएगी बाय, नाश्ते में खाए लेंगे दोनों जने।
ऐसे ही दिन महीने साल निकल गए। मीरा की फ्रॉक सलवार भिगोते बिट्टू बड़ी होने लगी। एक दूसरे के लिए करते धरते दिन बीत रहे थे। फिर एक दिन अनुपम को नौकरी का नियुक्त पत्र मिला था दिल्ली के लिए। भरपूर खुशी हुई थी। आंखों में रंगीन रोशनियां झिलमिलाईं, धरती पर सपनों के इंद्रधनुष खिंचे थे। विदा के दिन मीरा बहुत रोई। वसुधा समझाती रही, पगली रोती हो तुम, आना वहाँ, मैं तुम्हारे भाई साहब को भेजूंगी तुम्हें लेने। फिर देखना चिड़ियाघर, लाल किला, कुतुब मीनार। अब हंस दो चलो। चाची ने खाने का कटोरदान संग में बांधा। नाश्ते के लिए मठरी लड्डू बनाए। लारी बहू आटो और घी, वहाँ कहाँ जाते ही नाश्ता पानी में उलझेगी। चलते समय बिट्टू को चूमा, उसका हाथ थुकथुकाया, नज़र उतारी। रिक्शा पर बैठने के पहले वसुधा को छाती से लगाकर खूब रोई। वो भी रो रो कर उनका कंधा गीला करती रही। आसपास की औरतें आंखें पोंछती जुड़ाईं। वो बहू की विदा थी। विदा वेला का वो दिन और आज का मुहूर्त, संबंधों के वट वृक्ष को चबाती स्वार्थ सोच की अमर बेल, सहृदय संवेदना को चूटता महानगर का विषैला दूषित प्रभाव और आपाधापी की निस्सीम दौड़ का सतत संयोजन कब अनुपम के मन को रेतीला रेगिस्तान कर गया, पता ही न चला। क्या कुछ नहीं थे वे लोग हमारे, अनुपम से किस तरह पूछती। घर में मचे विप्लव के डर से अर्धांगिनी ने उसी तरह अधर भींच लिए जिस तरह पति की भित्त भेदी गर्जना पर बाहर के द्वार बंद करती फिरी थी। चाचा जी की दशा तो गंभीरतर होती जा रही थी। मुरली फिर चार पांच दिन नहीं आया। वो निस्सहाय ना जाने कैसे वृद्धा माँ के साथ फटी बरसाती मोमजामा की छत तान कर कड़कती ठंड में फुटपाथ पर प्राणों को गलाता रहा होगा। कभी अधमरी हुई माँ पिता के साथ रहती होगी, कभी भीषण संकट के दलदल में फंसा मुरली। वसुधा ऐसी ही कल्पना कर लेती। बस ऐसे ही एक दिन करुण अंत ने अपना पंजा फैलाया तो मुरली बेबस लाचार फिर उस घर की सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ रात के समय दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। आंखों में आंसुओं का लबालब ताल सा बन गया था। होंठ फटकर कौर कौर थे। सूखी पपड़ी के नीचे खून रिसने से बनी गहरी लाल धारियाँ। कोहनी और घुटनों पर तार तार वस्त्रों में बड़े बड़े गोलाकार छेद। किसी भिखमंगे से बुरी दशा, दीन मलिन, शोक संतप्त, कच्ची गदराई उम्र में पाले के मारक प्रहार से उजड़ता सा। बस खुरदुरी कलाई पर घड़ी अवश्य बंधी थी। भाई साहब, बाबूजी जा रहे हैं, आखिरी समय है, एक बार बस एक। वो अनुपम के समक्ष घिघिया उठा। जो होना है होकर रहेगा, हमारे जाने से ही क्या हो जाएगा मुरली। अनुपम ने न जाने क्यों उस विक्षत हृदय से जवाब मांगा। शाश्वत सत्य के उपदेश तले दाब दिया उसे। कुछ नहीं भाई साहब, बस हमारी हिम्मत, माँ को आपसे। वो आगे प्रयत्न करने पर भी नहीं बोल सका। वसुधा अंदर जाकर छटपट चाची जी की जंजीर हाथों के बीच दबा लाई और मुरली की कमीज की जेब में डाल दी। ये तुम्हारी।
मुरली, तुम चलो, हम आते हैं। वसुधा अनुपम के कुछ कहने के पहले ही बोल पड़ी। अपनी वज्र देहरी से उसे हटा देने की चेष्टा में जुटी थी वो। ऐसी नरम स्थिति में पाषाण शिला पर माथा पटकने का क्या अर्थ? मुरली के जाने के बाद आखिरी समय है अनुपम, चलो, कुछ घट नहीं जाएगा हमारा। अब वे जीवित ही कहाँ रहेंगे जो तुम्हें परेशानी देते रहें। पति को पिघला लेने का अंतिम प्रयास कर रही थी। चल रहा हूँ। अनुपम का शीघ्रता भरा निर्विकार स्वर। वसुधा और अनुपम लिफ्ट की प्रतीक्षा किए बिना ही दो मंजिल ऊंची सीढ़ियां चढ़ते चले गए। देखो, आंखें खोलो। अनुपम आए गयो, बहू ठाड़ी है, देखो तो सही। तुम कहते रहे कि अनुपम के पास लेके चलो, वो ही मेरो इलाज करवाए देगो। देख तो ले एक बेर। चाची ने लंबी सांसें भरते चाचा जी का चेहरा हिलाया डुलाया। अनुपम गद्दे के नीचे से निकाल कर केस शीट देखने लगे। पलकें खुली, दो बूंद पानी आंखों की कोरों से इधर उधर ढुलक गया। न अधरों से कोई प्रस्फुटन, न हाथ पांवों में कोई गति। ऑक्सीजन मास्क से सांसें दी जा रही थीं। मुरली सिर झुकाए खड़ा रहा। चाची धीमे धीमे सुबकती रहीं। थोड़ी देर रुककर दोनों चले आए। वसुधा रात भर जागती रही। गहरी नींद में सोए अनुपम को बीच बीच में हिला देती, मगर वे ठंडक के कारण रजाई लपेट कर खर्राटे भरने लगते। अब तक तो ख़त्म हो गए होंगे, अनायास ही अनुपम कह उठे। फिर चाय का प्याला तिपाई पर टिकाकर अखबार देखने लगे। उसे लगा झकझोर कर कहे कि चलो, वो अकेला बालक, लेकिन अंतर में समाया भय, प्रताड़ना का संतरास उसे जड़ करता रहा। डिपार्टमेंट जाते समय होता जाऊंगा, अनुपम का ये वाक्य सुनकर वो भी गूंगी बहरी बनी रही। घर रीता होते ही वो भागी थी। Ward D two, bed number छत्तीस। पता लगा चाचा जी रात में ही डेड बॉडी मॉर्चुरी में है। हड़बड़ाती सबसे नीचे की मंजिल मॉर्चुरी में पहुंची। ले गए वे लोग डेड बॉडी। उत्तर मिला तो खड़ी की खड़ी रह गई, निष्प्राण सी, स्तब्ध, सुन्न। अस्पताल के मुख्य द्वार पर खड़ी रही, इधर उधर ताकती, कहीं मुरली कहीं चाची जी, पर कोई नहीं मिल सका। वही ग्रामीण बच्ची जो उस दिन दाल के भगोने के पास बैठी कौए उड़ा रही थी, दौड़कर समीप चली आई। लाश ले गए मुरली भैया, टैक्सी के पैसा नहीं हते सो हमारे बापू के संग जाके अपनी घड़ी बेची और अम्मा जी के जंजीर, यहीं यूसुफ सराय में। अकबक अवसन्न वो खड़ी रही देर तक, बौराई बावरी सी, फटी आंखें शून्य में गाड़े, फिर भारी बोझिल कदम घर की ओर धरने लगी। आज न दाएं देखा न बाएं, न जाने कैसे सड़क पार करती चली आई। कुछ तुड़े मुड़े नोट हथेली के बीच दबे पसीजते रहे। और आज बरसों बाद यहाँ। अचानक भर्राता हुआ स्कूटर बैंक के अहाते में घुसा। हड़बड़ाहट में वसुधा की तंद्रा टूटी। वो देर तक भौचक सी खड़ी देखती रही इधर उधर, जैसे कोई दुस्वप्न देखकर जागी हो। कुछ देर में समझ आया कि वो बैंक में बैठी है। मुरली मैनेजर को साथ ले आया वसुधा। उसके कंधे पर हाथ धरे अनुपम का आह्लादी स्वर चहका, आनन फानन में सारा काम हो गया। रुपए गिनकर अनुपम ने बड़े जतन से बैग में धर लिए। मुरली ने उबार लिया अनुपम को गहन चिंताओं के अतल अथाह सागर से, पल पल बढ़ते झंझावाती रक्तचाप के उच्च ज्वार से और डूबती हुई धनराशि पर निकलते विकल प्राणों से। मुरली असीम उत्साह भरे अतिरेकी स्वर में कहे जा रहा था, भाई साहब रास्ते में घर रुका था, माँ खाना बना रही है आपके लिए। मगर अब इतना समय कहाँ है? अनुपम ने निराधार बहाना खोजा। वे अजब सी अव्यक्त स्थिति में थे, जैसे आत्मा की गिरावट के ठूठ में वन उगाए हों और वे उससे निकलने के दुर्लभ प्रयासों को टटोलते असमर्थ निस्सहाय हांफने लगे हों। मैंने कहा माँ से, मगर वे मानी कहाँ? कह रही थी बहू आई है, ऐसे ही बिना खाए पिए चली जाएगी। फिर वही गलियाँ, वही रास्ते, बेहद सकरे, दीवार से दीवार जुड़ी हुई, छज्जे से छज्जे मिले हुए और मकान के मकान रगड़ खाते हुए। नुक्कड़ पर हलवाई चाचा मिल गए। अनुपम बाबू हैं का? कहते हुए लपक कर गह लिया अनुपम को। खड़े पीठ सहलाते रहे। बिल्कुल ही दिल्लीवासी होकर रह गए भैया। पल भर रोक कर पत्ते के दोनों में मिठाई बांधी और मुरली को पकड़ा दी। अनुपम के साथ रख देना, बच्चे खा लेंगे। मुद्दत बाद उस घर में प्रवेश किया था। वही धुला पूछा ईंटों के खरंजों का आंगन, लोहे की लंबी सलाखोंदार बड़े बड़े जंगले। चाची जी, वसुधा उनके पांवों पर झुकी। वे पल दो पल देखती रहीं, खड़ी हर्षाती रहीं, मुख से असीसती रहीं, सबरी सी, भाव विभोर विह्वल गद्य, जैसे उनकी कुटिया में राम और सीता ने पांव धरा हो। स्मृतियों में संजोए अनुपम की पसंद के कस्बई व्यंजन बड़े मनोयोग से तैयार किए थे। बड़े जतन से परोसने लगी। उनका किया सत्कार, वो कृतार्थ भाव। बहू मीरा ब्याह भर देखत रही कि भाभी आवेगी, भाई साहब आवेंगे, रोबत रही बहू तो याद करके, कारण तो मिलो होएगो। वसुधा निशब्द, कंठ में बबूल की कांटों भरी सूखी टहनी अटक कर रह गई। अनुपम ने सौ का नोट पर्स से निकाला और चाची के हाथ पर धरने लगे। मीरा के लिए चाची जब आए तब दे देना। डूबती आवाज़ महीन मध्यम सी हो चली। ना ही बेटा, मीरा जब मिलेगी तब दे दीजो, कहकर वो रुआसी हो आई। चलने की बेला तक आंखें गीली थीं, बिलखने जैसी स्थित। मुरली दिल्ली आना, तुम तो आते ही नहीं हो यार, चाची को लिवा लाना। अनुपम के मुख से निकला वाक्य हकला कर उनके होठों पर ही दम तोड़ने लगा। अभी आप सुन रहे थे मैत्रेयी पुष्पा जी की कहानी कृतज्ञ। आपको कैसी लगी अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अब मैं चलूँ, मुझे अपना समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। खुश रहें, आबाद रहें, फिर मिलेंगे।